नंबर फाइव में मेरे पास सॉस की बोतल थी, मैं इसको डेकोरेट करने वाली हूँ पुराने वुलन से। तो मेरे मैंने ना दो कलर के वुलन लिए हैं, एक वाइट और रेड। वाइट और रेड का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लगता है तो मैंने यहाँ वाइट और रेड कलर लिया है। तो वाइट कलर मैं उसके टॉप में लगाऊँगी तो थोड़ा सा मैं वहाँ पे ग्लू लगा लूँगी, ग्लू की हेल्प से चिपक जाएगा। तो उसके बाद मैं राउंड करते हुए जाना है। तो राउंड को हमको ऐसे ही घुमाते घुमा के राउंड नहीं करना है, सीरियल वाइज करना है, बिल्कुल बराबर से। जैसे एक वुलन खत्म हुआ उसकी लाइन, तो दूसरी लाइन फिर उसी के नीचे से करनी है, इसी तरह से करनी है। पर आधे में हम इसको व्हाइट कलर कर लेंगे और यहाँ कलर के एंड पॉइंट पे बांध दिया और यहाँ से फिर उनको घुमाते हुए जाएंगे। तो उसको घुमाएंगे ना तो रेड कलर ऊपर आने के चांसेस रहते हैं, तो उसको उसी समय हाथ से नीचे नीचे करते चले जाना, नहीं तो बाद में ये बेकार लगेगा। जब हम इसको लपेट रहे होंगे ना तो उसी समय हमको नीचे करते हुए जाना है इसको, इस तरह से पूरा लपेट लेंगे। मैंने पूरा कर लिया है। अब देखिए रेड और वाइट पूरा एकदम प्लेन लग रहा था, तो मैंने इसमें थोड़ा सा डेकोरेशन करने के लिए रेड के ऊपर थोड़ा वाइट से क्रिस क्रॉस कर लिया है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने कर लिया। आप कोई और डिज़ाइन इसमें दे सकते हो या लेस से डेकोरेट कर सकते हो, मिरर्स लगवा सकते हो और स्टिकर्स लगा सकते हो, कुछ भी आप इसमें डेकोरेट कर सकते हो जो भी आपको। फोर पे नंबर फोर पे मेरे पास एक कार्डबोर्ड था। इस कार्डबोर्ड में मेरी एक प्लेट आई हुई थी, आ, उसमें उसका कार्डबोर्ड है ये। तो मैंने एक साइड इसमें से गोल सर्कल कट कर लिया प्लेट की हेल्प से। और ये पता है क्या चीज़ है, ये ये है चाय पत्ती का अंदर का कवर। मैंने कब से इसको बचा के रखा था कि मैं इसे DIY कुछ बनाने बनाऊंगी। मैंने सोचा नहीं था ये वाला DIY बनाऊंगी, कुछ और DIY सोचा था, बट ये इस वाले DIY में यूज़ हो गया है। तो पता है ये वर्क करेगी हमारी मिरर की। अभी जो हमने गोल कट किया है इसमें हम इसको पेस्ट कर देंगे। और अब हम कट कर लेते हैं। ये मेरे पास ओल्ड मेरी टी शर्ट थी, उसको हम कट करेंगे हाफ हाफ इंच साइड से। इसको हम थोड़ा सा कट लगाएंगे ताकि हम इसको खींच सके। खींच के कट करना है। अगर आप पूरा डायरेक्टली कट करोगे ना तो जो हमें खींच के कट करने पे इसके लेसेस आएंगे उस तरह से हमारे डायरेक्ट कट करने से नहीं आएंगे। तो थोड़ा सा कट लगाना है और हाथ से खींच देना है। सारे ऐसे ही हमें बना लेने हैं लच्छे टाइप के पूरे। अब ये देखिए मैंने इतने सारे बना लिए हैं। अब हम इसको हाथ में तीन से चार इंच लंबे लंबे बनाएंगे इस तरह से और बीच से बांध देंगे। इसी तरह से मैंने इतने सारे बना लिए हैं, ये देखिए पूरे में। अब जो हमने इस पर पेस्ट किया था, मिरर की मिरर बनाया था जिसको, जिसमें हम चाय पत्ती का पॉलीथीन को उसके साइड में हम इसको चिपका लेंगे। मैंने देखिए साइड में पूरा इस तरह से फेविकॉल लगा दिया है पूरा, और इसी साइड में हम इसको पूरा चिपका लेंगे। और जो इसको खुला वाला साइड है बाहर की तरफ और बंद वाला साइड अंदर की साइड में एकदम सर्कल में चिपका लेना है पूरा। पे हिलता हुआ नजर आ रहा होगा, एक जगह सेट नहीं है क्योंकि मैंने यहाँ पे आरू को दे दिया था और मुझे लगा उसने एक जगह सेट करके दिखाया होगा, पर उसने तो दस जगह दिखाया है। और कितना सारा कट दिया ना मैंने इस वाले क्लिप पे, पूछो मत। इतनी जगह उसने हिला रहा है, अपनी फिंगर्स दिखाई हैं, हाय राम। और बाद में मैंने बना लिया था तो फिर मैं दोबारा इसको कर भी नहीं सकती थी, तो इसी को डाल दिया। तो प्लीज़ अगर आपको कन्फ्यूजन होगी कुछ भी तो कमेंट डाउन करके बताइएगा, मैं आपको बता दूंगी। और ये मैंने अब क्या करना है, पूरा चिपक जाएगा ना जब ये अच्छे से, तो उसके थोड़ी देर बाद आपको पूरे, अगर आप चाहे तो प्लेट रख के उसमें पेंसिल से या पेन से लाइन खींच के भी कट कर सकते हो, या इस तरह से आपको जहाँ जहाँ से बड़ा लंबा लंबा लगता है आप वहाँ से इसको गोल सर्कल में इवन कर सकते हो। इसको हम वॉल पर डेकोरेट करेंगे। अब मेन चीज़ यहाँ पे एक चीज़ जरूर क्वेश्चन आएगा कि ये जो हम ऊपर वाला साइड है ना, ये तो काफ़ी नीचे लटक जाएगा अगर इस तरह से हम इसको वॉल पे लगाएंगे तो। इसके ऊपर साइड में फेविकॉल से देख सकते हैं आप, फेविकॉल दिख रहा होगा अभी, ये उसको चिपका दिया है तो ये नीचे साइड साइड को नहीं लटकेगा, ऐसे ही वहाँ पे चिपक रहेगा। अभी फेविकॉल आपको दिख रहा है ना, जब ये सूख जाएगा तो फेविकॉल यहाँ पे दिखेगा नहीं। तो चलते हैं हम नंबर थर्ड की तरफ।
अब नंबर थर्ड पे आप देखिए क्या है मेरे पास। मेरे पास ये है, जाली है जो दूध ढकने के लिए हम जाली लेते हैं वो। ये दो तीन जालियाँ थी मेरे पास, ये बेकार हो चुकी थी, मैंने काफ़ी टाइम से इनको रखा हुआ था और इसमें अब जंक भी लग चुका हुआ था इसकी नेट पे। तो मैंने उसको पूरा कट कर दिया है। कट करने के बाद मेरे पास ये पुरानी साड़ी का कुछ साड़ी का पल्लू था ये, इसका पल्लू था, इससे मैंने कुशन कवर्स बनाए थे पिछले साल। इस साल मैंने इसको यूज़ किया है इस वाले डेकोरेशन के लिए। तो काफ़ी ब्यूटीफुल है, शाइनी है इसका पल्लू, काफ़ी अच्छा लगता है मुझे इस तरह का। तो मैंने इसको संभाल के रखा हुआ था। तो अब क्या करेंगे हम इसके सर्कल को कट करेंगे, पूरा सर्कल कट कर लेंगे इस तरह से, है ना। तो सर्कल के चारों कॉर्नर में इस तरह से ऊन से हेल्प से हम इसको बीच में सेंटर में टाइट खींचते हुए करना है, इससे टाइट हो जाएगा ये। इसी तरह से मैंने ये दूसरा वाला भी बनाया है, ये क्रोशिया से बनाया गया है, एक थाल कोच टाइप का छोटा सा हैंकी सा था, तो काफ़ी टाइम से रखा हुआ था, यूज़ नहीं हो रहा था घर पर, तो ये मैंने इस तरह से दूसरे वाले में कर दिया है। अब इसको हम इसी के नीचे साइड में मैं इसको डेकोरेट कर दूँगी या फिर कहीं और फिर कर लूँगी। और, और प्लेन सा लग रहा था तो डेकोरेट करने के लिए थोड़ा सा मैंने बीच में मिरर लगा दी। वाह, ये भी काफ़ी ब्यूटीफुल सा यूनिक सा लग रहा था। और थर्ड वाले में मैंने फिर क्रोशिया से बना हुआ एक और था हमारे पास, उसको भी मैंने इसी तरह से इसमें लगा दिया। ये देखिए लग रहे हैं ना काफ़ी ब्यूटीफुल से यूनिक से। वाह, ये भी बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। मेरे पास एक दिवाली में आया था <clears throat> हाँ, तो दिवाली में आया था गिफ्ट, और इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह आए थे, ऐसे ऐसे रख के यहाँ पे करते उसके ऊपर से सामान रखने के लिए चाहिए होता है ना, तो मैं उस, इसको रखूँगी। तो और ड्राई फ्रूट्स के काफ़ी अच्छे अच्छे आते हैं ना, तो हम उसको फेंकना नहीं चाहिए, हमें इस तरह से उनको डेकोरेशन में यूज़ करना चाहिए। तो चलिए इसको भी हम यूज़ करते हैं। एंड नंबर फर्स्ट में ये देखिए, ये मेरे पास एक दो से तीन स्वेटर्स थी वुलन की, जो कि अब पहनने में नहीं आ रही थी। मैंने पिछले साल ही बना दिया था, पर इसका वीडियो मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी। तो मेरे पास थी वुलन की स्वेटर्स जो कि घर में कोई पहन नहीं रहा था, तो मैंने उनको पहले उधेड़ दिया। उधेड़ने के बाद इस तरह से पॉम पॉम बनाए। पॉम पॉम बनाने के बाद तो काफ़ी अच्छा हो जाता है, उसका जो बुनाई होती है ना, मुड़ी मुड़ी सी होती है, तो पॉम पॉम में वो काफ़ी अच्छा खिला खिला सा आता है। अगर आप स्टेट वुलन्स का बनाते हो तो उतना वो नहीं आता। उधेड़ने के बाद जो उसमें सिल्वर्ट्स आई होती है ना, उससे अगर आप पम पम बनाएंगे तो काफ़ी खिला खिला पम पम बनता है। तो पिछले साल मैंने इतनी सारी लटकन्स बनाई थी ये।